तो आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ, अगर आपने कोरोना वायरस का दोनों वैक्सीन लगा लिया है और आपके मोबाइल नंबर पे मैसेज भी आ गया है तो आप किस तरीके से अपने mobile se उसका certificate download कर सकते हैं। तो वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहना। उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ, इंडिया में अभी दो तरह का वैक्सीन लग रहा है। पहला है कोविशील्ड और दूसरा है कोवैक्सीन। कोविशील्ड अगर आप पहला टीका लगवाते हैं तो आपको तीन महीने बाद, मतलब चौरासी दिन के बाद आपको दूसरा टीका लगवाना पड़ता है। अगर आप कोवैक्सीन का टीका लगवाते हैं तो आपको 28 दिन, मतलब एक महीना बाद दूसरा टीका लगवाना पड़ता है। जब आपका दोनों टीका का कोर्स कंप्लीट हो जाता है तो आपके mobile पे मैसेज आ जाता है, मतलब पहला टीका आप लगवाते हैं उसका भी मैसेज आ जाता है, अगर आप दूसरा भी टीका लगवा लेते हैं उसका भी मैसेज आ जाता है। जब मैसेज आ जाता है तो आपको ओरिजिनल जो certificate होती है, जो कि डिजिटली certificate होती है, तो वो आपको download करना पड़ता है अपने mobile se। तो अपने mobile की स्क्रीन में ले आके दिखाता हूँ कैसे download करना है।
तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, अगर आप भी इंजेक्शन लगवाएंगे तो आपके mobile पे कुछ इस तरह का मैसेज आएगा। पहला इंजेक्शन लगाने पर इस तरह का मैसेज आएगा और सेकंड इंजेक्शन लगाने पर कुछ इस तरह का मैसेज आएगा। अब आपको अपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है, मतलब गूगल में चले जाना है और यहाँ पे टाइप करने का है। यहाँ पे आपको टाइप करना है कुछ इस तरह का H T T P S double slash CoWIN dot G O V dot in. ये टाइप करने के बाद आपको सर्च करना है। नंबर वन पे ये वाला वेबसाइट आएगा, कुछ इस तरह का दिखता है ये वाला वेबसाइट, इस पे आपको क्लिक मारना है। क्लिक मारने के बाद कुछ इस तरह का दिखेगा। देखें यहाँ लिखा है रजिस्टर और साइन इन फॉर वैक्सीनेशन और नीचे दिया है मोबाइल नंबर डालने का। तो यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। उसके बाद गेट ओटीपी पे आपको क्लिक मारना है, तो आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे मैसेज चला जाएगा। उस ओटीपी को यहाँ पे डाल देना है। ओटीपी डालने के बाद कुछ इस तरह का दिखेगा। तो आपको थोड़ा सा नीचे आना है। देखें यहाँ लिखा है certificate, तो इस पे आपको क्लिक मारना है। तो certificate पे क्लिक मारने के बाद कुछ इस तरह का दिखेगा। आपका certificate download होने के लिए तैयार होगा। देखें यहाँ download का नोटिफिकेशन दिखा रहा है, तो मैं download पे क्लिक मारता हूँ। तो देखिए ऊपर certificate download हो गया। ये पीडीएफ फाइल में download होता है। उसके बाद यहाँ दिया है इंटरनेशनल ट्रेवल certificate, इस पर क्लिक मारेंगे, फिर से download का ऑप्शन आएगा और यहाँ से आपको download कर लेना है। उसके बाद नीचे दिया है ऐड मेंबर, अगर इस पर आप क्लिक मारेंगे, अगर आपके घर के किसी सदस्य को इंजेक्शन लगवाना है तो यहाँ से आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। फिलहाल कुछ नहीं करना, यहाँ से कट कर देना है। अब मैं आपको पीडीएफ खोल के दिखाता हूँ दोनों।
तो पीडीएफ खोलने पर कुछ इस तरह का सर्टिफिकेट नज़र आता है। आपको इसे अपने आसपास के कंप्यूटर वाले के पास जा कर के निकाल लेना है प्रिंट आउट, और इसको चाहे तो आप लेमिनेशन भी करवा सकते हैं, पिन्नी चढ़ा सकते हैं, आपकी मर्जी। और आप चाहें तो यहाँ से किसी को भी शेयर कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही।
तो I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा ही लगा होगा। ऐसी वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले। अगर आपके मन में कोई डाउट है या कोई सवाल चल रहा है जिसका आपको जवाब चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में वीडियो के नीचे लिख सकते हैं, आपके सवालों का जवाब मिल जाएगा। और हो सकेगा तो मैं उस पर वीडियो भी बना दूंगा। तो फिर मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।